नमस्कार, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए Kotak की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है Legal Manager की, लोन असिस्टेंट प्रॉपर्टी जिसे कि शॉर्ट फॉर्म में एल के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे Legal Manager लोन असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसी है और इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा अगर आप लेना चाहते हैं, यानी कि आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो पहले आपको ये जानना होगा कि आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं भी या नहीं। इसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखनी होगी, क्योंकि हम इस वीडियो में इसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, कैसे आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करनी है और कौन इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। साथ ही हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि इस पोस्ट के लिए कैसे आपकी सिलेक्शन होने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। एक चीज़ आपको यहाँ पे हम बता दें कि इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं देनी है, यानी कि आप इसके लिए फ्री में अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई करनी है और इसके लिए कोई भी आपको एप्लीकेशन चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही आपको बता दें कि यहाँ पे जो आपकी सिलेक्शन होने वाली है वो भी इंटरव्यू के आधार पे होने वाली है, तो ये बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी होने वाली है। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हो तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले कि हम इस वीडियो की शुरुआत करें और आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दें, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, लॉ ग्रेजुएट हैं या एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करें चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी मिस ना हो। आइए शुरुआत करते हैं। अभी आप आपके स्क्रीन पे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देख सकते हैं जो कि Kotak की तरफ से जारी किया गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Legal Manager की पोस्ट वैकेंसी है, जिसे कि loan assistant property short form में एलएपी के नाम से जाना जाता है। इसकी जो लोकेशन रहने वाली है वो चेन्नई तमिलनाडु में रहने वाली है। यहाँ पे आपको जो है जॉब की ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, यानी कि जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनकी इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज अच्छी होनी चाहिए, रीडिंग और राइटिंग दोनों। साथ ही उनके पास जो है एडिशनल किसी लैंग्वेज का अगर नॉलेज है तो उनको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। कि रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें इस पोस्ट के लिए तो आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनको जो है फाइनेंस और एग्रीमेंट और इससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसको रिव्यू करने की अच्छी एबिलिटी होनी चाहिए। इस पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो आपके पास लॉ की डिग्री होनी चाहिए, चाहे आप जो है किसी भी रेपुटेड इंस्टीट्यूट से लॉ की डिग्री पास किए हो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास जो है एलएलबी की डिग्री के साथ साथ एलएलएम की डिग्री है, यानी कि आप पोस्ट ग्रेजुएट किए हैं, तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस की बात करें तो जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनके पास जो है फाइनेंस इंडस्ट्री, उसके अलावा बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर से रिलेटेड अगर नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, तो उनको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। यहाँ पे आपका जो मेन काम रहने वाला है इस पोस्ट पे वो जो है किसी भी लीगल डॉक्यूमेंट को ड्राफ्ट करना, रिव्यू करना, नेगोशिएट करना और क्लोजिंग करना। अलावा बैंकिंग लीगल जो भी डॉक्यूमेंट्स है जैसे कि लोन, स्क्रूटनी, असाइनमेंट, स्क्रूटनाइजेशन और अदर फाइनेंस रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, उसके ऊपर आपको जो यहाँ पे काम करनी होगी, उसको रिव्यू करना, उसको ड्राफ्ट करना, यही काम आपका रहने वाला है यहाँ पे Legal Manager. अब बात करते हैं कि आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे एक्सपीरियंस के लिए कहीं भी, भी स्पेसिफिक नहीं बताया गया है कि कितने साल का एक्सपीरियंस आपके पास होनी चाहिए। यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस की बात जरूर की गई है, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्ट कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए उसके बारे में बात नहीं की गई है। तो अगर आपके पास एक दो साल का भी एक्सपीरियंस है बैंकिंग सेक्टर से तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको इस पेज पे आना है और यहाँ पे नीचे आपको अप्लाई नाउ का एक बटन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको जो है अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करनी है।
जैसे ही आप अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे और उसके बाद जो है नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। देन उसके बाद जो है आगे की जो भी प्रोसीजर है उसको फॉलो करने के बाद आप इस पोस्ट के लिए रजिस्टर करेंगे और इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब बात करते हैं कि सिलेक्शन कैसे होगी इस पोस्ट के लिए। तो आपकी यहाँ पे सबसे पहले तो जब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर देंगे तो आपकी एप्लीकेशन को रिव्यू किया जाएगा। उसके बाद अगर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाता है तो आपको ईमेल के माध्यम से या फिर कॉल करके आपको बताया जाएगा कि आपको जो है इस पोस्ट के लिए सिलेक्ट किया गया है और इस डेट को इस टाइम पे आपका जो है इंटरव्यू होगा और उसी डेट पे आपको जो है इंटरव्यू के लिए जाना पड़ेगा और इंटरव्यू के आधार पे ही आपको ये जॉब पोस्ट मिलेगी। अब बात करते हैं कि सैलरी कितनी मिलेगी इस पोस्ट के लिए। तो देखिए सैलरी के बारे में भी यहाँ पे कहीं भी स्पेसिफिक लिखा नहीं गया कि इतनी सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगी, लेकिन आपको बता दें कि मार्केट स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको एक अच्छी सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है। तो अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए वैसे भी आपको अप्लाई जरूर करने चाहिए क्योंकि इस पोस्ट के लिए ना तो आपको कोई एप्लीकेशन चार्जेस देनी है और ना ही यहाँ पे अप्लाई करने में बहुत सारा तामझाम है। तो सिंपल आप जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए और अपना रिज्यूम अपलोड करके और जो बेसिक डिटेल्स मांगी गई है उसको फिल करके आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई जरूर कर दीजिए। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जल्द ही मिलते हैं एक और नई लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।